सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, हिंदी साहित्य की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज मैं इस कक्षा में आप सबों को दिनांक 30 जुलाई के HOME ASSIGNMENT के बारे में बताने वाली हूँ, जो है दीर्घ प्रश्नोत्तर। इसके लिए पहला प्रश्न है, अजंता की गुफाओं में किस विधि से चित्र बनाए जाते थे? इसका उत्तर है, पहले पत्थर को टपर कर खुरदरा बनाया जाता था, उस पर गोबर, पत्थर का चूना और धान की भूसी मिले गारे का लेबा चढ़ाया जाता था। इस लेबे को चूने के पतले पलस्तर से ढका जाता था। इस पर लाल रंग की रेखाओं से चित्र टिपे जाते थे और बाद में रंग भरा जाता था। ख, मार विजय के चित्र में क्या दिखाया गया है? इसका उत्तर है, मार विजय के चित्र में लोभ, कामदेव और शैतान की सेना भगवान बुद्ध को घेरे हुए हैं। अनेक कामिनी स्त्रियां भगवान बुद्ध को विचलित करने का प्रयास करती दिखाई गई हैं। ग, अजंता की सोलहवीं गुफा के चित्र में कौन सा दृश्य अंकित किया गया है? इसका उत्तर है, इसमें भगवान बुद्ध का गृह त्याग का दृश्य अंकित किया गया है और यशोधरा के साथ उनका पुत्र राहुल सोया हुआ है। नंबर घ, अजंता की गुफाओं के चित्रों को देखकर कलाकारों के बारे में क्या पता चलता है? इसका उत्तर, अजंता की गुफाओं के चित्रों को देखकर कलाकारों की साधना और परिश्रम के बारे में पता चलता है। फिर है खाली स्थानों को भरें। क, इन दोनों प्रकार की गुफाओं का मूर्ति शिल्प देखते बनता है। ख, बिहार गुफा भिक्षुओं के रहने और अध्ययन के लिए होती थी। ग, कामनियां भगवान बुद्ध को विचलित करती जान पड़ती हैं। घ, बोधिसत्व एक जन्म में छह दांतों वाले सफेद हाथी थे। फिर वाक्य बनाएं। यहाँ पर कुछ शब्द दिए हुए हैं, गुफाएं, शैतान, अपूर्व, भिक्षा। इससे बच्चों को स्वयं वाक्य बनाना है। आज की कक्षा में इतना ही। धन्यवाद।